नमस्कार। She Stoops to Conquer अभी चल रहा है, मैं बहुत जल्द इसको कंप्लीट करूँगी, लेकिन कुछ बच्चों के अभी एग्ज़ाम हैं तो थोड़े से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देख लेते हैं इस पर। पहला क्वेश्चन देखिए, She Stoops to Conquer is a comedy of intrigue और the subtitle of the play is, तो इसका सबटाइटल क्या है, उपशीर्षक the mistakes of a knight. अभी ये क्वेश्चन मैंने वैसे काट दिया था, She Stoops to Conquer is a, अब यहाँ जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वैसे इसमें विटी कॉमेडी जो ऑप्शन है वो इस पर ज़्यादा लागू होता है। Who stoops to conquer and whom, यानी कौन झुकता है किसको जीतने के लिए, तो Kate stoops to conquer Marlowe, यानी Kate Hardcastle, Miss Hardcastle हैं जो हीरोइन हैं, वो झुकती हैं मार्लो को जीतने के लिए। She Stoops to Conquer is an example of, ये एक एग्जाम्पल है कॉमेडी ऑफ मैनर्स का भी। अब ये मैंने क्वेश्चन काट इसलिए दिया था क्योंकि एक और दूसरी बुक में से भी अभी मैं क्वेश्चंस बताऊंगी तो उसमें भी यही क्वेश्चन रिपीट हो रहा था, इसलिए इस बुक में काट दिया था मैंने। लेकिन देख लीजिए फिर भी, who recites the play's prologue, इस नाटक का प्रोलॉग कौन बोलता है, तो मिस्टर वुडवर्थ बोलते हैं। जब आ, मैंने प्रोलॉग अपलोड किया था तब आपसे बोला भी था कि किसने लिखा है और किसने बोला है, ये दोनों चीज़ें आप नोट कर लीजिए क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन ज़रूर आता है। What does Mister Hardcastle disdain most of all? Mister Hardcastle सबसे ज़्यादा किस चीज़ से नफरत करते हैं? वो टाउन मैनर्स, शहर के तौर तरीकों से सबसे ज़्यादा नफरत है उन्हें। फिर है eighth question, why does Mrs Hardcastle defend Tony? Mrs Hardcastle हमेशा टोनी का बचाव क्यों करती हैं? She is her mother, क्योंकि वो उसकी माँ है। Why does Mister Hardcastle worry about Kate? Mister Hardcastle Kate के बारे में क्यों चिंतित होते हैं? He worries the town manners have infected her. उनको चिंता ये है कि शहर के तौर तरीकों ने उनकी बेटी को भी संक्रमित कर दिया है, इन्फेक्ट कर दिया है। How does Kate dress in the morning? तो केट सुबह में कैसी ड्रेस पहनती है? तो सुबह में वो फैशनेबल ड्रेस पहनती है, तो ऑप्शन बी सही होगा। शाम को प्लेन ड्रेस पहनती है, तो अभी शाम वाला क्वेश्चन आएगा तो उसमें प्लेनली आप मार्क करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, how does Kate dress in the evening? तो ये तो मैंने अभी आपको बताया था कि शाम के समय वो प्लेन ड्रेस पहनती है। Who does Mrs Hardcastle hope Tony will marry? Mrs Hardcastle को क्या उम्मीद है कि टोनी किससे शादी करेगा? तो उनको उम्मीद है कि कॉन्स्टेंस नेवल से वो शादी करेगा। Which character is the best example of moderation? कौन सा कैरेक्टर uh, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है मॉडरेशन मतलब कि विनम्रता का?
तो वो केट हार्डकैसल है, क्योंकि वही यहाँ पर झुकती है अपने प्यार को जीतने के लिए। फिर है what is Mrs Hardcastle's great vice Mrs Hardcastle की बहुत बड़ी कमी क्या है? वो वेनिटी है। वेनिटी मतलब कि दिखावा होता है। What is Constance inheritance जो कॉन्स्टेंस है, यानी कि नेवल है आ, उसका इनहेरिटेंस माने विरासत उसकी क्या है? आ, क्या चीज़ है उसके पास? हर ज्वेल्स तो उसके पास कुछ जवाहरात हैं। The prologue is attributed to यानी प्रोलोग किसको एट्रीब्यूट किया गया? मतलब कि किसने लिखा है? तो ये डेविड गैरिक का नाम आया था वहाँ पर जब मैंने आपको प्रोलोग पढ़ाया था, आपको याद होगा, आपने नोट भी किया होगा। फिर है who was David Garrick David Garrick कौन थे? ये a popular actor of his day अपने समय के एक लोकप्रिय अभिनेता थे। Who was Woodward ये वुडवर्ड कौन थे? A celebrated actor of his day ये भी एक सेलिब्रेटेड एक्टर थे अपने समय के। तो ये दोनों ही एक्टर हैं अपने समय के पॉपुलर एक्टर्स हैं वुडवर्ड और David Garrick. Who is the keeper of the inn called Three Jolly Pigeons तो थ्री पिजन्स जो इन है, सराय है, उसका कीपर लैंडलॉर्ड है, वहाँ पर आता है landlord. Who is Sir Charles Marlowe Sir Charles Marlowe कौन है? मिस्टर रिचर्ड हार्डकैसल के फ्रेंड हैं वो। Question number twenty one where does Tony drink with friends अपने दोस्तों के साथ टोनी कहाँ दारू पीता है? The three pigeons में पीता है। Who is Tony's ally in fooling Marlowe and Hastings Marlowe और हेस्टिंग्स को बेवकूफ़ बनाने में उसका साथ कौन देता है टोनी का? वो लैंडलॉर्ड देता है। है ना? दोनों, टोनी उसकी तरफ़ आँख मारता है कि भाई इनको रास्ता बता दो ज़रा तो उनको मिसगाइड करते हैं तो दोनों मिलके करते हैं ना the landlord और टोनी। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री who गलत है यहाँ पर वाई होना चाहिए तो मैंने काट के वाई लिख दिया यहाँ पर। Why is Tony's practical joke believable तो टोनी जो मजाक करता है मार्लो और हेस्टिंग्स के साथ, वो उसका मजाक बिलीवेबल क्यों हो जाता है? यानी विश्वास के लायक क्यों हो जाता है? क्योंकि the Hardcastle home looks like an inn क्योंकि हार्डकैसल फैमिली का जो घर है वो सराय जैसा ही लगता है देखने में। What warning does Hardcastle give to his servants Hardcastle अपने नौकरों को क्या वार्निंग देते हैं? Not to laugh at his stories कि वो मतलब कि हंसे नहीं। वो आप देखेंगे, अभी तो मैंने ये वाला अपलोड नहीं किया है। तो हमारा एक्ट फ़र्स्ट ही अभी अपलोड हुआ है, सेकंड एक्ट में आप ये देखेंगे। What is the name of the head servant head servant का नाम क्या है? वो डिग्री है। इसी को सबसे ज़्यादा इंस्ट्रक्शन <laughs> दिया जाता है, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा हंसता है।
फिर है which character has a complicated relationship with his mother तो टोनी है, उसका रिलेशनशिप थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड क्या है? कि माँ चाहती है कि वो नेवल से शादी करे और माँ बहुत ज़्यादा पैम्पर करती है, टोनी तो उसकी बात सुनता नहीं है है ना? तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। फिर है what happens when Marlowe speaks to a modest woman यानी मार्लो जब कभी आ, किसी संभ्रांत महिला से बात करता है तो क्या होता है? दे पेट्रीफाई हिम यानी संभ्रांत महिलाओं की उपस्थिति उसको पेट्रीफाई कर देती है मतलब कि उसको मूर्ति बना देती है वो बात ही नहीं कर पाता जड़वत हो जाता है पत्थर बन जाता है। Who discovers Tony's lie first तो टोनी का झूठ पहले किसको पता चलता है? वो हेस्टिंग्स को पता चलता है। मार्लो और हेस्टिंग्स डिनर में क्या चाहते हैं? काफ्स ब्रेन्स चाहते हैं। The theme of the play She Stoops to Conquer is She Stoops to Play जो नाटक है उसकी थीम क्या है? हिपोक्रेसी है। हिपोक्रेसी मैंने पाखंड होता है, लोग होते कुछ और हैं, दिखाना कुछ और चाहते हैं। अब ये दूसरी किताब में देख लीजिए, थोड़ा सा प्रिंट छोटा है तो आपकी आँखों पर भी जोर पड़ेगा, मेरी आँखों पर तो पड़ ही रहा है। Who is depicted as a well educated and reserved character in the play यानी किसको, किस दिखाया गया है कि एक अच्छा पढ़ा लिखा और रिजर्व्ड माने अपने तक सीमित रहना वाला करेक्टर है नाटक में तो वो चार्ल्स मार्लो है। What is true about Kate Hardcastle Kate Hardcastle के बारे में क्या चीज़ सही है? Heroine disguised as a barmaid to conquer Marlowe कि वो हीरोइन है जिसने भेष बदल रखा है एक बारमेड के रूप में मार्लो को जीतने के लिए। Which is correct about Tony Lumpkin Tony Lumpkin के बारे में क्या चीज़ सही है? तो वो सन ऑफ मिसेस हार्डकैसल है, ये भी सही है। Step son of Mister Hardcastle है, ये भी सही है। और cousin to Kate Hardcastle Kate Hardcastle का कज़न क्या आप इसको स्टेप ब्रदर बोल सकते हैं ना, सौतेला भाई है, क्योंकि आ, केट हार्डकैसल की माँ तो मिसेस हार्डकैसल ही हैं, लेकिन जो टोनी है उसका पिता तो मिस्टर लम्पकिन है है ना, तो सौतेला भाई आप बोल सकते हैं। आ, फिर ऑल ऑफ these इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which act of the play यानी किस एक्ट में नाटक के She Stoops to Conquer does the interview scene of Miss Hardcastle and Marlowe occur. Miss Hardcastle और मिस्टर मार्लो का जो इंटरव्यू है, मीन्स उनका आमना सामना होता है, वो एक्ट सेकंड में होता है। To whom does Tony help to escape the country यानी किसकी मदद करता है टोनी देहात से बचकर निकलने में? वो कॉन्स्टेंस और हेस्टिंग्स की मदद करता है। उसकी माँ तो चाहती हैं कि कॉन्स्टेंस उसी से शादी करे, टोनी से शादी करे, लेकिन वो तो हेस्टिंग्स से प्यार करती है तो उन दोनों की मदद करता है। फिर है what was the inheritance of Miss Neville ये तो पहले भी आ चुका है कि उसको विरासत में क्या मिला था? ज्वेल्स मिले थे, जवाहरात मिले थे और इन्हीं को प्राप्त करने के लिए मिसेस हार्ड कैसल चाहती थी कि उनके बेटे से शादी कर ले Tony. The first scene of act first takes place at जो पहला सीन है एक्ट फ़र्स्ट का, वो कहाँ पर होता है? वो a chamber of Hardcastle Hardcastle के एक कमरे का दृश्य है। फिर which trait of Marlowe makes Kate disagree with यानी जो कौन सी खासियत है मार्लो की जिसकी वजह से केट उससे असहमत है रिजर्व्ड एंड बैशफुल यानी वो अपने तक सीमित रहने वाला और शर्मीला युवक है, इस वजह से उसको थोड़ा डिसएग्री करती है केट उसके लिए। Mrs Hardcastle wants her son to get married to Mrs Hardcastle चाहती हैं कि उनका बेटा शादी कर ले किससे? कॉन्स्टेंस नेविल से, क्योंकि उसके पास ज्वेल्स हैं, जवाहरात हैं। Tony Lumpkin wants to get married to Tony Lumpkin किससे शादी करना चाहता है? वो बैट बाउंसर से शादी करना चाहता है। The statement a reserved lover is sad always makes a suspicious husband यानी एक जो रिजर्व्ड लवर होता है, कम बोलने वाला आशिक होता है, वो हमेशा एक सस्पिशन यानी शक करने वाला पति साबित होता है। ये स्टेटमेंट किसने दिया है? मिस केट हार्ड कैसल यानी कि जो हीरोइन है इस ड्रामा की, उसका स्टेटमेंट है ये। To whom does George Hastings admire most in the play यानी जॉर्ज हेस्टिंग्स सबसे ज़्यादा किसको पसंद करता है इस नाटक में? तो वो कॉन्स्टेंस नेविल को पसंद करता है। Who is known as a close friend of Marlowe in the play इस नाटक में कौन है जो मार्लो का जिगरी दोस्त है? तो वो जॉर्ज हेस्टिंग्स है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the main problem यानी मुख्य समस्या क्या है that Mrs Hardcastle states जो कि मिसेस हार्डकैसल कहती हैं टू हर हस्बैंड अपने पति से at the beginning of the play नाटक की शुरुआत में। तो उनकी समस्या ये है they never have a company to visit house यानी उनके घर में कभी कोई मिलने नहीं आता जबकि उनका घर सराय के जैसा दिखता है। What does Mrs Hardcastle say their mansion looks like तो ये तो बात मैंने अभी आपको बता दी कि उनका घर एन इन एक सराय के जैसा दिखता है, लेकिन कोई उनसे मिलने नहीं आता। सराय में तो लोग आते जाते रहते हैं, लेकिन उनका घर सराय जैसा होने के बावजूद उनसे कोई मिलने नहीं आता। और दूसरा एक शिकायत और है जो यहाँ पर दी नहीं गई है कि भाई हम कहीं घूमने नहीं जाते, लंदन वंदन घूमने नहीं जाते, बाकी लोग तो देखो मेरी पड़ोसनें जाती हैं, मेरी सहेली जाती हैं, ये जाती है, वो जाती है, और लेकिन हम लोग लंदन या बाहर कहीं घूमने नहीं जाते, ये भी एक शिकायत है। तो आपके एग्ज़ाम में वो भी आ सकता है।
है ना? तो एक शिकायत तो ये है कि हमसे कोई मिलने नहीं आता, जबकि घर हमारा सराय के जैसा है, और दूसरी शिकायत यह है कि हम कहीं घूमने नहीं जाते। A young woman of marriageable age who stayed with her aunt Mrs Hardcastle, यानी एक ऐसी युवती जिसकी की शादी लायक उम्र है और जो मिसेस हार्डकैसल के साथ रहती है after the death of her parents, अपने माता पिता की मृत्यु के बाद, तो वो है कॉन्स्टेंस नेविल, और रहती इनके साथ है और ये चाहती हैं कि इन्हीं के बेटे से शादी कर ले, जबकि वो किसी और से मोहब्बत करती है, हेस्टिंग्स से मोहब्बत करती है। Who what is the name of Kate's maid? Kate की मेड का नाम क्या है? वो पिंपल है। In which year the play She Stoops to Conquer was first perform? तो पहली परफॉर्मेंस सत्रह सौ तिहत्तर में हुई थी इस नाटक की। The prologue of the play is spoken by, तो ये तो पहले भी डिस्कस हो चुका, मिस्टर वुडवार्ड ने बोला है। Why does Mister Hardcastle stress about Kate? यानी वाई क्या वॉट आना चाहिए, यानी क्या चीज़ वो जोर देकर कहते हैं कि केट के बारे में मिस्टर हार्डकैसल ये कहते हैं she stress she dresses immodestly. ये शुरुआत के ही फर्स्ट एक्ट में ही है कि Mister Hardcastle first act first scene में ही है। वो कहते हैं कि भैया इतनी सारी ड्रेस, ऐसी ड्रेस क्यों पहनते हो तुम लोग, इसमें इतना सारा सिल्क है कि कई सारे नंगे लोगों का शरीर ढक जाएगा, इतना फालतू कपड़ा लगा हुआ है, तो ये उनकी थोड़ी सी शिकायत है। Who does disguise herself as a barmaid in the play? तो इस नाटक में कौन अपने आप को वेश बदलकर बारमेड दिखाता है? मिस केट हार्डकैसल, यानी जो हीरोइन है वो अपने आप को बारमेड के रूप में डिस्गाइज करती है, वेश बदल के रहती है। फिर है what does Mister Hardcastle expect to find in Marlowe? Mister Hardcastle Marlowe में क्या चीज़ पाने की उम्मीद करते हैं? तो वो मॉडेस्टी पाने की उम्मीद करते हैं। मॉडेस्टी वही विनम्रता आप कह सकते हैं। Who said, किसने कहा था I love, मैं प्यार करता हूँ, ओल्ड फ्रेंड्स पुराने दोस्तों से, ओल्ड टाइम्स पुराने समय से, ओल्ड मैनर्स पुराने तौर तरीकों से, ओल्ड बुक्स पुरानी किताबों से, एंड ओल्ड वाइन पुरानी शराब से, और पुरानी ओल्ड वाइफ भी कहा था ना, पुरानी वाइफ से। तो ये मिस्टर हार्डकैसल ने कहा था। Who does tell Marlowe and Hastings the way to Hardcastle's house? कौन रास्ता बताता है मार्लो और हेस्टिंग्स को हार्डकैसल के घर का? टोनी लम्पकिन बताता है। रास्ता क्या बताता है? उनको मिसगाइड करता है कि भाई वो वहाँ पे एक सराय मिलेगी आपको, और घर को सराय बता के उनको मिसगाइड करता है। फिर है what does Hardcastle do with his servants at the beginning of act second?
एक्ट सेकंड की शुरुआत में मिस्टर हार्डकैसल अपने नौकरों के साथ क्या करते हैं? Teaches them how to behave with guest, कि वो ये सिखाते हैं कि कोई गेस्ट आए तो आप लोगों को कैसे व्यवहार करना है। फिर है to whom does Marlowe mistake as an innkeeper, किसको मार्लो गलती से इनकीपर यानी सराय का मालिक समझ लेता है, वो मिस्टर हार्डकैसल को, क्योंकि टोनी लम्किन ने इसी तरीके से उनको मिसगाइड किया था। फिर है question number twenty seven, whose appearance does make George Hastings surprised while staying in the inn, यानी जॉर्ज हेस्टिंग्स किसको देखकर चौंक जाता है इस सराय में रहते हुए, सराय कहाँ थी, घर ही था वैसे तो, तो वो कॉन्स्टेंस को देख के चौंक जाता है। For whom it is said scarcely looked in my face the whole time, किसके लिए ये कहा गया है कि उसने मुश्किल से ही मेरे चेहरे की ओर देखा होगा पूरे समय, तो ये मार्लो के बारे में कहा गया है। Who did break the bureau of Mrs Hardcastle to get the casket, तो मिसेस हार्डकैसल का ब्यूरो किसने तोड़ा कास्केट को पाने के लिए। ये एक मतलब मेज जैसी होती है जिसमें ड्रॉअर बने होते हैं, उसको ब्यूरो कहते हैं, लिखने की डेस्क आप कह सकते हैं, तो वो तोड़ी टोनी लम्किन ने। फिर है who did return by mistake the casket to Mrs Hastings, तो किसने वो कास्केट गलती से मिसेस हेस्टिंग्स को लौटा दिया, वो मार्लो ने लौटा दिया। फिर है question number thirty one, in which act does Sir Charles Marlowe appear, तो किस एक्ट में सर चार्ल्स मार्लो दिखाई देते हैं, एक्ट फिफ्थ में। What does Mrs Hardcastle do when the true relationship between Hastings and Constance is revealed to her, Mrs Hardcastle क्या करती हैं जब उनको सच्चा संबंध पता चलता है कि हेस्टिंग्स और कॉन्स्टेंस के बीच में क्या रिलेशनशिप है, ये उनको पता चलता है, तो वो क्या करती हैं, sends Constance to Aunt Pettigree's home, Constance को चाची पेडिग्री आंट पेडिग्री के घर भेज देती हैं। फिर है what is the name of the house of Hardcastle, Hardcastle के घर का नाम क्या है, लिबर्टी हॉल है। फिर है when was Goldsmith born, Goldsmith कब पैदा हुए थे, 1728। अक्सर लेखकों के डेट, ईयर ऑफ बर्थ और ईयर ऑफ डेथ पूछ लिए जाते हैं, तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होता है हमेशा। और बुक का जो जैसे कि ये जो ड्रामा है सबसे पहले कब परफॉर्म हुआ, तो ये 1773 में परफॉर्म हुआ, ये क्वेश्चन पहले आ चुका है, तो उसको भी आप याद रखेंगे। और ये क्वेश्चन है when was Goldsmith Died when did आना चाहिए when did Goldsmith die इस तरीके से होना चाहिए। तो ये इसका सही जवाब सत्रह सौ चौहत्तर है, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वैसे तो सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। फिर है question when was She Stoops to Conquer written ये She Stoops to Conquer कब लिखा गया? आ, लिखा तो पहले गया लेकिन परफॉर्म ये सत्रह सौ तिहत्तर में हुआ है। Which is the poetic work of Goldsmith Goldsmith का काव्यात्मक रचना कौन सी है? तो द डेजर्टेड विलेज ये एक लॉन्ग पोएम है गोल्ड स्मिथ की। Which is the famous novel of Goldsmith Goldsmith का एक प्रसिद्ध नॉवल है द विकार ऑफ वेकफील्ड शायद सिलेबस में इंट्रोड्यूस हुआ है कि नहीं नए वाले में अभी मैंने देखा नहीं है। आ, फिर है which are the famous comedies by Goldsmith Goldsmith की प्रसिद्ध कॉमेडीज़ कौन कौन सी हैं? तो द विकार ऑफ वेकफील्ड तो अभी मैंने बताया कि नॉवल है ऊपर ही आया है ये क्वेश्चन तो ये तो इसमें शामिल होगा नहीं। She stoops to कंकर आप पढ़ ही रहे हैं ये कॉमेडी है। The good natured man ये भी एक कॉमेडी है तो इसका जवाब हुआ बोथ बी एंड सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए is there a creature in the whole country क्या कोई भी प्राणी है इस पूरे देहात में about ourselves that does not take a trip but ourselves होना चाहिए ना सिवाय हमारे या फिर एक्सेप्ट our selves about तो नहीं होगा। जब आपने पढ़ा हो था ड्रामा देखिएगा अपनी बुक में तो या तो एक्सेप्ट होगा या बट आर सेल्व्स होगा। That does not take a trip to town now and then जो कभी कभी शहर का एक दौरा नहीं करता या यात्रा नहीं करता to rub off the rust a little यानी थोड़ी सी धूल झाड़ने के लिए यानी बोर्डम मिटाने के लिए। Who who does speak this statement in the play तो इस नाटक में कौन बोलता है? आपको याद ही होगा मिसेस हार्ड कैसल ये बात बोलती हैं और मिस्टर हार्ड कैसल से कहती हैं शिकायत करती हैं कि भाई हम ही घूमने नहीं जाते बाकी तो सब लोग जाते हैं। No no the ale house and the stable are the only schools अरे नहीं नहीं केवल शराब खाना और अस्तबल ही वो स्कूल हैं he will ever go to जहाँ वो पढ़ने जाएगा। Who does speak this statement in the play तो ये बात कौन बोलता है इस नाटक में? ये बात मिस्टर हार्ड कैसल बोलते हैं। किससे बोलते हैं? मिसेस हार्ड कैसल से बोलते हैं। और किसके बारे में बोलते हैं? टोनी लम्पकिन के बारे में बोलते हैं। Ask me no questions and I will tell you no fibs. Who is the speaker of this statement? अब ये स्टेटमेंट किसका है? ये टोनी लम्पकिन का स्टेटमेंट है। फिर है question number forty three You must learn resignation my dear, for though we lose our future and yet we should not lose our patience. Who is the speaker of this statement? तो ये स्टेटमेंट मिसेस हार्डकैसल का है। फिर O sir I must not tell my age, they say women and music should never be dated. Who is the speaker of this statement? Kate Hardcastle का ये स्टेटमेंट है। ठीक है, तो अभी आज की वीडियो में सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस, और ये मैं अब पूरा अपलोड करने के बाद She Stoops to Conquer फिर इस पर कुछ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस भी आपको दूंगी, कुछ कैरेक्टर स्केचेस। तब तक के लिए शुक्रिया।